नमस्कार बच्चा लोग। आजकल ये ना मुझे अभी पिछले छः महीने से बहुत सुनने में आ रहा है, बच्चे बताते हैं हमारे कोचिंग इंडस्ट्री में एक नया टाइप का फ्रॉड शुरू हो गया। मैं तो फ्रॉड ही बोलूँगा इसको ओपनली। बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स वाले पहले बच्चों को डराते हैं कि तुम्हारी तो प्रोफाइल वीक है, तुम CAT की तैयारी कैसे करोगे, मत करो। फिर दो दिन बाद कॉल करके उन्हें बोलते हैं तुम्हारी प्रोफाइल स्ट्रांग बनाने के लिए हम दस सर्टिफिकेट्स तुम्हें दे सकते हैं और एक एनजीओ के साथ हमारा टाई अप है, वहाँ से तुम्हें फर्जी सर्टिफिकेट मिल जाएगा इंटर्नशिप का, फिर तुम्हारी प्रोफाइल एकदम सॉर्ट हो जाएगी। ये बारह हज़ार पंद्रह हज़ार का पैकेज है और उसके बाद तुम CAT की तैयारी आराम से कर सकते हो और हम तुम्हें CAT के कोर्स में भी डिस्काउंट दे देंगे। सब फर्जीवाड़ा है, सब बकवास है। डिटेल में देखते हैं। देखो बच्चा लोग, ये मैं पहले भी एक वीडियो में बोल चुका हूँ, बट ज़रूरत है क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसा है जो बंद होके नहीं दे रहा है। एज I said इसका एडवांटेज बहुत उठाया जा रहा है इंडस्ट्री के अंदर। तो एकदम क्लियरली मैं बताता हूँ, प्रोफाइल के नाम पर इंडियन बी स्कूल्स में सिर्फ टेंथ का स्कोर, ट्वेल्थ का स्कोर, वर्क एक्सपीरियंस, जेंडर, तुम्हारा एकेडमिक बैकग्राउंड, मतलब आ, कौन सी डिग्री तुमने ली है, मतलब तुम साइंस एजु इंजीनियरिंग हो, नॉन इंजीनियरिंग हो, या नॉन इंजीनियरिंग में कॉमर्स हो, आर्ट्स हो, लॉयर हो, मेडिकल साइंस वाले हो, क्या हो ये, और तुम्हारी रिजर्वेशन कैटेगरी, सिर्फ और सिर्फ ये चीज़ें देखी जाती हैं। कोई एक्स्ट्रा करिकुलर, कोई सर्टिफिकेट कोर्स, कोई इंटर्नशिप किसी काम नहीं आता। कॉल्स देते वक्त, कॉल्स देने के बाद इंटरव्यू रूम में भी किसी काम नहीं आता। <laughs> काम आता है, वन परसेंट इम्पैक्ट वो डाल सकता है, आप प्रिडिक्ट कर सकते हो कि मेरा क्वेश्चन किस चीज़ के ऊपर आएगा। लेकिन मैंने ब्लैंक सीवी लेके बच्चों को बड़े बड़े कॉलेज पहुंचते हुए देखा है। भाई मेरे तो बच्चे पहुंच जाते हैं, बाकी कोचिंग इंस्टीट्यूट वालों के क्यों नहीं पहुंच रहे मुझे नहीं पता, मेरे तो बहुत पहुंचे हुए हैं ब्लैंक सीवी लेके, दो दो ईयर के गैप वाले बच्चे टॉप बड़े बड़े कॉलेजेस पहुंचे हुए हैं मेरे। तो इसमें इसके पीछे का रीज़न ये है कि उन्हें तुम्हारी पर्सनैलिटी देखनी है कॉलेज वालों को। उन्हें भी पता है कि स्पेशली नॉन इंजीनियरिंग साइड में हमारे इंडिया में जो कॉलेजेस हैं, आर्ट्स एंड कॉमर्स के जो कॉलेजेस हैं, वहाँ नहीं है कल्चर ज़्यादा एक्स्ट्रा करिकुलर का, उन बच्चों को नहीं मिलती हैं ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़। और ये चीज़ भी स्कूल के प्रोफेसर्स को पता है, तो वो सिर्फ बच्चों की पर्सनैलिटी इवैल्यूएट करते हैं। एज लॉन्ग एज वो अच्छी हो, बाकी चीज़ें बैक सीट ले लेती हैं। एट द सेम टाइम मैंने ये जो सर्टिफिकेट्स पाइल अप किए हुए बच्चे होते हैं, जिन्होंने कई कई बच्चे होते हैं जिन्होंने अपने घर के बिजनेस का सर्टिफिकेट बनवा रखा होता है, जिन्होंने कई होते हैं जिन्होंने ये ऑनलाइन जो सर्टिफिकेट वेबसाइट्स चल रही हैं उनके ऊपर जाकर सर्टिफिकेट कोर्सेज कर रखे होते हैं, उन्हें इंटरव्यू फेल करते हुए देखा है इन्हीं सर्टिफिकेट्स की वजह से, क्योंकि बी स्कूल के प्रोफेसर्स को पता है कि मार्केट का ये ट्रेंड बन गया और सर्टिफिकेट बहुत ईजिली खरीदने लगे हैं बच्चे। तो अगर तुम अपने सीवी के ऊपर एक ऐसे सर्टिफिकेट का नाम डाल दो जिसमें तुमने पढ़ाई कुछ नहीं की, ऐसी पाँच दिन में मिल गया, खरीद लिया कहीं से, वहीं तुम्हारा इंटरव्यू खत्म है, क्योंकि उसके ऊपर ग्रिलिंग होती है बहुत डीप वाली, बहुत डीप वाली। तुमने अगर लिख दिया सोशल मीडिया मार्केटिंग, वो सोशल मीडिया मार्केटिंग में इतना डीप तक घुसेंगे, एक एक चीज़ पूछ डालेंगे कि अच्छा बताओ टारगेट ऑडियंस कैसे डिज़ाइन होती है, अच्छा बताओ पीपीसी क्या होता है, अच्छा बत-, एक एक चीज़ अंदर तक पूरे डालेंगे। अगर तुम्हें नहीं आता होगा तो तुम्हारे मुंह पे बोल के रिजेक्ट करेंगे, तुम्हें तो कुछ नहीं आता तो तुमने ऐसे उठा लिया। ओके, सो इसीलिए उस रूट तो प्लीज़ मत जाना, वो सब एज I said पैसे कमाने का तरीका है और कुछ नहीं है। अब आते हैं इस रूट कि अगर तुम्हारी प्रोफाइल वाकई में वीक हो, टेंथ ट्वेल्थ का स्कोर अच्छा नहीं है और ईयर ड्रॉप्स, पहले तो ईयर ड्रॉप्स के ऊपर भी मैं अभी बात करूंगा, पर चलो टेंथ ट्वेल्थ का स्कोर अच्छा नहीं है, फ्रेशर हो, वर्क एक्सपीरियंस नहीं है, and on top of it engineering side से हो या चलो नॉन इंजीनियरिंग साइड से हो, बट कोई रिजर्वेशन भी नहीं है, जनरल कैटेगरी के हो, अब तुम क्या करोगे? कुछ नहीं करना है बेटा। <laughs> ऐसे सेट बाकी चीज़ों से तुम्हारे जो, अ, तुम्हारा प्रोफाइल है वो तो इम्प्रूव होता नहीं है, सिर्फ CAT के ऊपर ध्यान देना है। देर आर सम कॉलेजेस जहाँ पे तुम्हें कॉल नहीं आएगा, उसे हम्बली एक्सेप्ट कर लो ना। जैसे मैं हूँ, मुझे पता है मैं कुछ भी कर लूँ, मुझे IIM इंदौर और बैंगलोर से कॉल नहीं आ सकता, मैं तो टीचर हूँ, मैं हंड्रेड परसेंटाइल भी ले आऊँगा ना, क्योंकि मेरा टेंथ ट्वेल्थ का स्कोर अच्छा नहीं है, मेरा सेवेंटी फाइव से कम है दोनों में, ठीक है। और इंदौर बहुत वेटेज देता है हाई, सिमिलरली एस पी जैन से मुझे कॉल नहीं आ सकता क्योंकि एस पी जैन भी बहुत हाई वेटेज देता है, बट बाकी कॉलेजेस तो हैं, <laughs> एम डी आई से तो आ सकता है, IIM कोझिकोडे से, लखनऊ से तो आ सकता है, सारे न्यू IIM से मुझे कॉल आ सकता है, मैं उनकी तरफ क्यों ना देखूं जिनसे कॉल नहीं आ सकता, उनका रोना रोके क्या फ़ायदा है। इतने सारे और अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं जो कॉल करेंगे मेरे को, स्कोर अच्छा लाना पड़ेगा बस, तो इतना ही काम करना है। अगर वो जिन जिन कॉलेजेस में नहीं हो सकता उनकी तरफ आंख बंद कर लो, बोलो कोई बात नहीं, इनका नुकसान, ठीक है। जिन कॉलेजेस से तुम्हें कॉल आ सकता है, IIM कोलकाता से आ सकता है, यो सी, उनको टारगेट करो। और उनको टारगेट करने के लिए तुम्हें सिर्फ सो कॉल्ड अच्छी प्रोफाइल वाले लोगों से दो परसेंटाइल एक्स्ट्रा लेकर के आना है। अगर उनको 93 पे कॉल आ जाएगा तुम्हें 95 लाना पड़ेगा, उन्हें 97 पे कॉल आ जाएगा तुम्हें 99 लाना पड़ेगा, लेकिन कॉल पक्का आएगा, मैं बता रहा हूँ तुम्हें। तो कुछ वो पाँच सात कॉलेजेस हैं जहाँ से नहीं कॉल आएगा, उन्हें हटा दो। उन पाँच सात को हटा दें तो भी इंडिया में दस तो टॉप के कॉलेजेस हैं, दस टॉप के बचते हैं। मैंने कॉलेजेस की लिस्ट बनाई थी, उसका लिंक ऊपर है, देखना। इंडिया में पचास अच्छे कॉलेजेस हैं जो जाने लायक हैं, उसमें टॉप वाले दस अभी भी बचते हैं। उसके अलावा टॉप के बाद जो सेकंड ईयर में आते हैं, जो, जो जिसमें सारे न्यू आईएम्स हैं, उदयपुर, त्रिची, इतने इतने गजब के कॉलेजेस हैं, वो वाले और बारह तेरह कॉलेजेस हैं। और उसके बाद जो थर्ड कैटेगरी में आते हैं टीयर थ्री वाले, उसमें और अराउंड बीस के करीब कॉलेजेस हैं। तो इतने सारे कॉलेजेस हैं, तुम उन्हें टारगेट करो, उनके लिए मेहनत करो। ये प्रोफाइल के ऊपर अपना टाइम बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है। अगर टाइम इन्वेस्ट करना है तो अपनी पर्सनैलिटी पे करो, क्योंकि इंटरव्यू रूम में वो तुम्हारे काम आएगी।
अगर टाइम इन्वेस्ट करना है तो अपनी करंट अफेयर्स की नॉलेज में करो, क्योंकि बहुत सारे एंट्रेंस टेस्ट्स में और सारे के सारे इंटरव्यूज़ में वो तुम्हारे काम आएगी। ठीक है, फर्जीवाड़े में मत पड़ना। मैंने कहा था कि ईयर गैप के ऊपर मैं अलग से बात करूँगा। Year gap up to two years बिल्कुल मैटर नहीं करता। अगर कोई तुम्हें बोल रहा है मैटर करता है तो या तो वो इंसान वंस अगेन तुम्हें सर्टिफिकेट कोर्सेज बेचने वाला है और या तो उसे नॉलेज नहीं है। मेरे बहुत से बच्चे हैं दो साल तीन तीन साल ईयर गैप वाले बच्चे हैं जो बड़े अच्छे अच्छे टॉप के IIMs गए हैं, एम डी I गए हैं। ठीक है, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ मैं, मैं ये रिजर्व कैटेगरी की, रिजर्व कैटेगरी वालों को तो मैंने पाँच पाँच साल के ईयर गैप पे IIMs पहुँचते हुए देखा है। जनरल कैटेगरी में बहुत, अभी पिछले ही साल एक बच्ची थी दो साल की ईयर ड्रॉप वाली जो एम डी ए गुड़गांव के मेन कोर्स में बैठी हुई है। ठीक है, और हर साल होता है, हर साल कोई ना कोई मेरा एक बच्चा ज़रूर होता है जो एक साल दो साल ईयर ड्रॉप वाला होता है और पहुँचता है अच्छे कॉलेजेस। तो दो साल तक कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आ, दो साल के बाद अगर ज़्यादा तुम्हारा ईयर ड्रॉप है तो उसे डिफेंड करने के लिए तुम्हें रीज़न देने पड़ते हैं और पूछे जाते हैं, बट उसमें भी डिफेंड करने के बहुत तरीके होते हैं, बहुत सारे। वो तुम इंटरव्यू टाइम पे देख लेना, और अदरवाइज उसे मेकअप करने के लिए वन सेकेंड दो परसेंटाइल एक्स्ट्रा लाने पड़ेंगे, <laughs> दैट्स इट. तो ईयर ड्रॉप की भी चिंता मत करो। बाकी कुछ हो, कोई और क्वेश्चन हो, कोई और बात करनी हो तो भी मेरा telegram ग्रुप है जहाँ पे मैं सारे बच्चों से बात करता हूँ, कोई चार्ज कोई चार्ज नहीं करता, फ्रीली बात करता हूँ, उस पर आ जाओ, क्वेश्चन पूछ लो, वन ऑन वन भी मुझे मैसेज डाल सकते हो। अगर कोई बहुत इंपॉर्टेंट बात हुई तो मैं बच्चों को फ़ोन नंबर भी दे देता हूँ और कहता हूँ कॉल कर लेना, बात कर लेंगे। तो वहाँ मिलेंगे, अच्छे से तैयारी करो, इन्फॉर्म्ड रह करके। वंस अगेन ये जो मिथ है ये बहुत ज़्यादा फैल चुकी है, तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मैं नहीं कह रहा सब्सक्राइब करो, <laughs> मैं नहीं कह रहा वीडियो को लाइक करो, बट प्लीज़ इन्फॉर्मेशन फैलाओ, क्योंकि ना बच्चे जब कॉल करके बताते हैं मुझे, सर मैंने तो बारह हज़ार दस हज़ार दे दिए और पंद्रह हज़ार दे दिए और डर के मारे, बहुत दुख होता है मुझे सुन के। तो तुम ना फंसो, और ये बहुत फैल रहा है आजकल, ठीक है, दिल्ली में तो भर गए हैं केसेस। तो प्लीज़ इसको अपने दोस्तों तक पहुंचाना जो CAT की प्रिपरेशन कर रहे हो कि वो इन चीज़ों में ना फंसें, जिनको लगता हो ये इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स हो कि हमारा तो प्रोफाइल वीक है, हम क्या करेंगे, प्लीज़ उन्हें पहुंचाना कि ऐसा कुछ नहीं है। इंडिया के एमबीए का सिनेरियो चेंज हो चुका है पिछले पाँच साल में इतना ज़्यादा कि अब ये चीज़ें काफ़ी कम मैटर करती हैं, काफ़ी कम मैटर करती हैं। एंड I hope कुछ भी बच्चों की हेल्प मैं कर पाऊँ, कुछ भी बच्चों तक सही मैसेज पहुँच पाए तो बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा यार, <laughs> है ना। तो दैट्स इट, धन्यवाद। Hopefully मिलेंगे एंड बातें करेंगे। I love you all, happy preparations.